नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर वेशाली कानाडी और आज में बताऊंगी के इंप्लांट क्या होता है? इंप्लांट दरसल एक स्क्रू है जो हड़ी में फिक्स किया जाता है. जैसे अपने दांट चर्ण के सहारे जबरे से जुड़े हुए होते हैं, उसी तरह नकली दांट इंप्लांट के सहारे जबरे से जुड़ जाते हैं. क्या इंप्लांट लगाते वक्त दर्ध होता है? रात निकालते वक्त जितनी तकलीफ होती है उससे कई कुना कम दर्थ इंप्लांट में होता है रात निकालते वक्त जो खूल या लोकल इनिस्थीसिया दिया जाता है वही इनिस्थीसिया इंप्लांट के लिए दिया जाता है इंप्लांट निकलने के बाद एक बड़ी खुली जखम रहती है, लेकिन इंप्लांट में सब कवर किया जाता है, जखम खुली नहीं रहती है, इसलिए तर्ड बहुत ही कम होता है इंप्लांट किस माटीरियल से बनाया जाता है? इंप्लांट टाइटेनियम नाम के मेटल से बनाया जाते हैं, ये माटीरियल पायो कॉम्पेटिबल है, मतलब इससे शरीर को कोई हानी या अलजी नहीं होती, ये अपने मुह के हड़ी से ऐसे जुड़ जाता है जैसे बे शरीर का ही एक भाग हो इंप्लांट कब और क्यों लगाया जाता है? इंप्लांट के क्या फाइदे है? इंप्लांट की कमपनी, उसका टाइप, डॉक्टर की स्केल और क्लिनिक की जगह इन सारी चीजों पर निर्भर करती है एक इंप्लांट की कीमत 25 से 50 हजार के बीच हो सकती है अगर आपके मूँ में कोई दात नहीं है या आप डेंचर की जगह फिक्स कात लगवाना चाहते हो तो चरूर संशाइन डेंटल क्लिनिक को भेट कीजिए धन्यवाद